हेलो बच्चों, let's read this question. If iota z cube plus z square minus z plus iota is equal to zero, then show that mod z is equal to one. तो यहाँ से हमें शो करना है कि मॉड z का वैल्यू वन आएगा। स्टार्ट कर लेते हैं हमारे की कॉन्सेप्ट से। तो देखो की कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, हम जानते हैं आयोटा स्क्वायर का वैल्यू जो है माइनस वन के इक्वल होता है। साथ ही साथ अगर z ऐसे लिखा हुआ है a प्लस में आयोटा b, और हमें अगर मॉड ऑफ z निकालना है तो ये किसके इक्वल आएगा, square root of a square plus में बी स्क्वायर, इसके इक्वल आएगा। तो अब जो इक्वेशन लिखी हुई है वो रीराइट करते हैं। तो आयोटा जेड क्यूब प्लस में z square minus z plus iota is equal to zero. तो अब हम क्या करेंगे, divide both sides, divide both sides by iota. Iota से डिवाइड कर लेते हैं बोथ साइड्स, हमें मिलेगा आयोटा जेड क्यूब अपॉन में आयोटा प्लस में जेड स्क्वायर अपॉन में आयोटा माइनस जेड अपॉन में आयोटा प्लस में iota upon iota that is equal to zero upon iota zero ही हो जाएगा। तो यहाँ से आयोटा और आयोटा डिवाइड हो गया, यानी जेड क्यूब बन गया। अब इधर हम क्या करेंगे, प्लस में आयोटा से मल्टीप्लाई कर लिया और आयोटा से डिवाइड करेंगे तो आयोटा स्क्वायर हो गया। माइनस में सेम यहाँ पे देखो आयोटा से मल्टीप्लाई कर लिया तो आयोटा से ही डिवाइड कर दिया तो आयोटा स्क्वायर हो गया। प्लस में आयोटा अपॉन आयोटा वन हो जाएगा, that is equal to zero. यानी इधर से जेड क्यूब आ गया, आयोटा स्क्वायर का वैल्यू माइनस वन होता है तो minus iota z square, then iota square का वैल्यू माइनस वन होता है तो इधर में प्लस आयोटा जेड बन गया, प्लस में one is equal to zero. तो अब पहले दो टर्म्स में से जेड स्क्वायर कॉमन कर लिया हमने, जेड माइनस आयोटा बच जाएगा, ठीक है। तो ऐसा हो गया। और उसके बाद में देखो यहाँ पे ये वैल्यू क्या आया, यहाँ पे तो जेड माइनस आयोटा बच रहा है, ठीक है। और इधर से हमारे पास कितना बन जाएगा, प्लस में अगर हम कॉमन निकालना चाहें किसको, आयोटा को, तो z और माइनस में यहाँ पे आयोटा लिख सकते हैं, क्योंकि देखो वापस अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ना तो आयोटा z बन जाएगा और माइनस का आयोटा स्क्वायर बचेगा जो कि प्लस का वन ही होता है, और that is equal to zero. अब इसमें से z माइनस आयोटा हमने कॉमन निकाल लिया तो अंदर बच जाएगा z स्क्वायर प्लस में iota that is equal to zero. तो z का एक वैल्यू तो आ जाएगा आयोटा और एक देखो z स्क्वायर का वैल्यू आ जाएगा माइनस आयोटा। तो अगर ऐसा हो रहा है तो मॉड ऑफ z क्या होगा, square root of real part तो इसका जीरो है, तो जीरो का स्क्वायर प्लस में प्लस में आयोटा का स्क्वायर, ठीक है, सॉरी आयोटा नहीं, आयोटा के मल्टीप्लाई में वन है ना, तो वन का स्क्वायर आएगा। और इसी तरह यहाँ पे मॉड ऑफ जेड स्क्वायर क्या आएगा, square root of zero square plus में माइनस वन का स्क्वायर। तो इस केस में देखो मॉड ऑफ जेड का वैल्यू कितना आएगा, वन आएगा, ठीक बात है। और यहाँ भी देखो ये रूट ऑफ वन वन हो जाएगा, फिर मॉड ऑफ जेड का स्क्वायर भी लिख सकते हैं इसे, तो मॉड जेड का वैल्यू यहाँ से भी रूट ऑफ वन ही आएगा जो कि इक्वल आएगा किसके, वन के, ठीक बात है। यानी कि दोनों ही केस में mod z is equal to one हो जाएगा। तो हम लिख सकते हैं hence, hence it is shown, hence it is shown. तो इस तरीके से हमने ये शो कर दिया, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो गया। I hope you understood this explanation. Best of luck.